अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं, आपका diabetes कंट्रोल में नहीं है, ब्लड शुगर हमेशा हाई हो जाती है, स्पाइक हो जाती है, तो आज मैं बताने वाली हूँ कि ऐसी दो सब्जी जिनको आप डेली खाना शुरू करिए। और अगर आप ये दो चीज़ें, सिर्फ दो पीस आपने खाने हैं, अगर ऐसा करना आप शुरू करते हैं तो ब्लड शुगर आपका एक लेवल में रहेगा, ब्लड शुगर लेवल आपका कंट्रोल में रहना शुरू हो जाएगा, स्पाइक में नहीं जाएगा और एनर्जी लेवल आपका डाउन नहीं होगा। जैसे क्या होता है कि एकदम से ब्लड शुगर लेवल स्पाइक होता है, अचानक से डाउन पे चला जाता है, जिससे आपकी एनर्जी बहुत लो फील करते हैं। खाने के थोड़े देर बाद ही आपको भूख लगनी शुरू हो जाती है। लेकिन अगर ये सब्जियां आप सेवन करते हैं अपने खाने के साथ तो आप देखेंगे कि आपका एनर्जी लेवल मेंटेन रहता है, आपका ब्लड शुगर लेवल भी कंट्रोल में रहता है। तो चलिए जानते हैं कौन सी वो सब्जी है। शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो फ्रेंड्स, मैं Suman Chauhan, certified dietitian, nutritionist, आपकी फिटनेस ट्रेनर। मेरे चैनल desi ilaj में आपका स्वागत है। देखो फ्रेंड्स, क्या होता है कि जो diabetes के पेशेंट होते हैं तो उनके साथ क्या होता है, वो कुछ भी खा लें तो उनका ब्लड शुगर लेवल स्पाइक हो जाता है, क्योंकि उनके अंदर एक हार्मोन होता है इंसुलिन, जो कि रेजिस्टेंस हो जाता है। इंसुलिन रेजिस्टेंस की वजह से ही उनका जो शुगर होता है वो खून में रुकने लगता है। अगर आपके ब्लड में ज़्यादा शुगर रुक जाए तो वो आपकी आर्टरीज या वेंस में जमा होने लगता है, जो कि बीमारियों का कारण बनता है। जैसे कि ब्रेन स्ट्रोक होना, अगर आपके ब्रेन में शुगर जमा होनी शुरू हो जाए, आंखों से धुंधला दिखाई देना शुरू हो जाता है, एनर्जी लेवल आपका डाउन रहने लगता है, क्योंकि आपकी जो सेल्स होती है वहाँ तक ये शुगर पहुँच नहीं पाता। आपके सेल्स के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होती है जो कि आपकी एनर्जी का प्रोडक्शन करती है। अगर आपके सेल के अंदर ये ग्लूकोज पहुंच जाए तभी तो आपको एनर्जी मिलेगी, लेकिन जब सेल तक ये ग्लूकोज पहुंचता ही नहीं है, आपके ब्लड में रुका रहता है, तो आपका एनर्जी लेवल भी कम रहता है और बार-बार आपको भूख लगती रहती है। ये कई बीमारियों का कारण तो बनता ही बनता है, जैसे हार्ट में प्रॉब्लम आना। अगर ये जो शुगर है आपका रुका हुआ आपके ब्लड से हार्ट में पहुंच जाए तो वहां पे जम जाता है, तो इसी के चलते आपको बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए इसको कंट्रोल में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आप क्या करेंगे कि हमें डॉक्टर ने बताया कि रोटी बंद कर दीजिए, चावल बंद कर दीजिए, सिर्फ आप उबली हुई सब्जी खाइए, या तो वो ऐसा करते हैं, लेकिन कभी-कभी वो बहुत ऊब जाते हैं और अचानक से स्ट्रेस में आके बहुत ज़्यादा खाना खाना शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं हमसे कंट्रोल नहीं होता, हमें तो बस खाना चाहिए। उसकी वजह से उनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। समय से पहले वो बूढ़े दिखने लग जाते हैं, हर किसी चीज़ से वो जी चुराने लगते हैं। अगर कहीं घूमने उनको बोल दिया जाए तो वो कहेंगे नहीं नहीं हमें बहुत ज़्यादा थकान रहती है। वो हमेशा बैठना लेटना ये चीज़ें पसंद करने लगते हैं, लिथार्जिक फील करते हैं। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि दो सब्जियां जरूर खाइए अपने खाने में। अगर आप इन सब्जियों का इस्तेमाल करते हैं तो आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा और इसके अंदर न्यूट्रिएंट बहुत ज़्यादा मात्रा में है, जिससे आपकी बॉडी को न्यूट्रिएंट भी मिलेंगे, आपका खून साफ होना शुरू हो जाएगा। अगर आपके खून में कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बढ़ गया है या बहुत सारी गंदगी इकट्ठा हो गई है तो ये खून को साफ करने में भी आपकी मदद करते हैं। तो ऐसी सब्जी कौन सी है? पहली सब्जी का नाम है प्याज। जी हाँ, आप सबके घर में प्याज रहती रहती है।
और ये हर सीज़न में आपको मिल जाती है। प्याज का एक सबसे बड़ा बेनिफिट यही है, हर सीज़न में आपको मिल जाएगी, आप आसानी से इसको कंज्यूम कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, देखो सब्जी में डाल के आप प्याज खाते हैं, आप ये बोलेंगे ही बोलेंगे कि सब्जी में तो हमारे डलता ही है प्याज, फिर क्यों नहीं करता। सब्जी में डाल के नहीं खाना है, उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट होते हैं जिसका बेनिफिट आपको मिलना चाहिए वो सिर्फ कच्चा खाने से आपको मिल सकता है। और ख़ास करके लाल प्याज। प्याज के अंदर सल्फर होता है और बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, जैसे vitamin B six, vitamin C, vitamin A और ऐसे ही मैंगनीज, पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन, थोड़ी-थोड़ी मात्रा में मिनरल्स भी होते हैं। तो अगर आप प्याज का सेवन करते, एक तो इसके अंदर फाइबर ज़्यादा होता है, दूसरा इसके अंदर विटामिन सी होता है और तीसरा इसके अंदर क्रोमियम होता है, जो क्या करता है आपकी ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है, एकदम से स्पाइक नहीं होने देता। जैसे आपकी जो ब्लड ग्लूकोज होती है, अगर वो अचानक से सारी ब्लड में आ जाए, यानी आपका खाना अच्छे से एकदम से डाइजेस्ट हो गया, वो क्या करता है कि सारे ग्लूकोज को तोड़ देता है और आपके ब्लड में भेज देता है। लेकिन अगर आप प्याज का सेवन करते हैं, कच्चे प्याज का, या तो आप खाने से पहले खा लीजिए या आप पहली रोटी के साथ कम से कम दो प्याज जरूर खाइए। और अगर प्याज के ऊपर हल्का सा आप सिरका डाल ले, विनेगर डाल ले, कोई भी विनेगर आपके पास हो, या तो एप्पल साइडर विनेगर हो या जो सफ़ेद विनेगर है, थोड़ा सा कुछ बूंदों का यूज़ उसका भी कर सकते हैं, नहीं तो जो काला विनेगर होता है आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा वो डाल लें आप और वो प्याज आप खाते हैं तो ब्लड शुगर लेवल आपका स्पाइक नहीं होगा, कंट्रोल में रहेगा, धीरे-धीरे रिलीज होगा, जिससे क्या होगा आपकी जो इंसुलिन है उसको भी आराम मिल जाएगा और धीरे-धीरे वो थोड़ा सा रिलीज होना शुरू हो जाएगी और इसके चलते ही आपकी एनर्जी भी बनी रहेगी, क्योंकि धीरे-धीरे आपके ब्लड में थोड़ा-थोड़ा ग्लूकोज जा रहा है, जिससे आपकी एनर्जी लेवल भी मेंटेन रहती है, बार-बार आपको भूख नहीं लगती, पेट भरा हुआ फील होता है, क्योंकि खाना अभी भी आपके पेट में पड़ा हुआ है, वो धीरे-धीरे रिलीज होता है आपके पेट से। तो इसलिए आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा, आप लिथार्जिक नहीं रहेंगे। और सबसे बड़ी परेशानी जो कि हर समस्या का जड़ बनती है, आपका ग्लूकोज लेवल स्पाइक होना, वो आपका कंट्रोल में रहेगा मात्र प्याज खाने से। अगर दो आप खाते हैं, जो मीडियम साइज के हैं तो दो आप खा सकते हैं, पहली रोटी के साथ खाइए। और हाँ, एक चीज़ और ध्यान रखना है कि अगर आप सिंपल आटे की रोटी खाते हैं तो वो सिंपल कार्बोहाइड्रेट होता है, इसलिए आटे में मैं तो ये कहूँगी कोई भी सब्जी हो आपके घर में, या तो मूंग दाल के स्प्राउट हो या लौकी की सब्जी हो या शिमला मिर्च हो, कोई भी ऐसी सब्जी जिसको आप ग्राइंड करके, या आपके घर में कुकुम्बर तो होंगे ही होंगे, कुकुम्बर हो, टमाटर हो, उसको आप अच्छे से ग्राइंड करिए और अपने आटे में मिक्स कर दीजिए। इससे क्या होगा कि जो आपका सिंपल कार्बोहाइड्रेट है वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट में बदल जाएगा। अब ये रोटी अगर आप खाते हैं तो आपका ग्लूकोज लेवल बिल्कुल भी स्पाइक नहीं होगा। और सबसे पहली चीज़, जब रोटी आप खाते हैं तो प्याज तो आप खाएंगे ही खाएंगे, अगर आप पहले खा सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो अगर आपको थोड़ी सी जलन महसूस होती है तो आप रोटी के साथ खा सकते हैं। इसके साथ कोई भी हरी सब्जी जैसे लौकी हो गई, तोरी हो गई, कद्दू हो गई, जो कि सिंपल तरीके से आपने बनाई है, कोई भी स्वीट उसमें ऐड नहीं किया है, उसमें आप टमाटर ऐड कर सकते हैं, उसमें आप थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड करिए, खट्टी चीज़ें ऐड करिए, जिससे कि उसका जो कार्बोहाइड्रेट है वो भी थोड़ा शांत हो जाए, एकदम से आपकी ग्लूकोज स्पाइक ना करे। और अगर आप दाल लेना चाहते हैं तो दाल सबसे बाद में खाइए, क्योंकि दाल के अंदर भी कार्बोहाइड्रेट होता है। कुछ मीठा खाने की क्रेविंग्स है तो वो सबसे लास्ट में खाना है, बहुत थोड़ा सा खाना है और खाना चबा चबा के खाना है, कम से कम चालीस बार। अगर आप ये करते हैं तो यकीन मानिए कितना भी ब्लड ग्लूकोज लेवल आपका हाई रहता हो, पहले दिन से ही कम होना शुरू हो जाएगा, पहले दिन से ये आप करके देखिए। दूसरी सब्जी कौन सी है, ध्यान से सुन लीजिए। उसको सब्जी भी कहते हैं, उसको फल भी कहते हैं, आप कुछ भी कह सकते हैं, वो है आंवला, जिसको इंडियन गूजमेरी भी कहते हैं। आंवला आप सभी ने सुना होगा और इसका सीजन वैसे बहुत कम होता है, ये कभी-कभी मिलता है, बारह महीने आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं, जैसे अचार बना के रख सकते हैं। आप किसी भी फॉर्म में इसको रखें, आप इसका सुखा के पाउडर भी बना सकते हैं। जिस फॉर्म में भी रखेंगे उस फॉर्म में फ़ायदेमंद है, बस इसको पका के नहीं खाना है, गर्म करके नहीं खाना है। अगर हाँ आप इसको कच्चा नहीं खा पा रहे हैं तो आप एक काम कर लीजिए, इसको गर्म पानी में एक बार उबाल दे देना है। जैसे बॉयल पानी जो होता है उसके अंदर आप डाल दीजिए, एक से दो बार इसमें उबाल आ जाए एकदम से उसको उतार लीजिए और आंवलों को निकाल लीजिए। अब ये फटने शुरू हो जाते हैं, यानी अपनी गुठली अपने आप ही मतलब अलग कर देंगे। अब इसको निकाल लीजिए आप और इसको हल्का सा आप फ्राई कर सकते हैं, मतलब गर्म कर सकते हैं। जैसे एक सब्जी बनाते हैं ना सूखी बिना पानी की सब्जी, उस तरीके से आप कढ़ाई में इनको कर लीजिए, हल्का सा रोस्ट कर लीजिए और इसको फ्रिज में रख दीजिए ठंडा करने के बाद। आप कम से कम चार पांच टुकड़े आपको वो लेने हैं और रोटी के साथ हर मील में आप खा सकते हैं, रात को भी खा सकते हैं, सुबह भी खा सकते हैं, दोपहर में भी खा सकते हैं। और दो से तीन आंवले एक दिन में आपने खाने ही खाने हैं। कितने? दो से तीन आंवले। इसके अंदर बहुत सारा विटामिन सी होता है, विटामिन ए होता है, आंखों के लिए, बालों के लिए तो अच्छा ही अच्छा है। विटामिन सी बहुत ज़्यादा होने की वजह से एक तो ये आपके ब्लड की सफाई करता है, जितनी भी गंदगी आपके ब्लड में भरी हुई, चाहे वो कोलेस्ट्रॉल ही क्यों ना हो, ये मदद करेगा ये विटामिन सी आपकी गंदगी को आपके ब्लड से निकालने में। दूसरा, विटामिन सी होने की वजह से आपके डाइजेशन को हेल्दी करता है। विटामिन सी हर एक चीज़ को आपकी ठीक करता है अगर प्रॉपर मात्रा में आप अपनी बॉडी में ले रहे हैं तो। विटामिन सी की मात्रा भरपूर होनी चाहिए अगर आप बीमारियों को ठीक करना चाहते हैं, इम्यूनिटी को अपनी हाई रखना चाहते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ कि विटामिन सी क्या करता है कि आपके ब्लड शुगर लेवल को स्पाइक नहीं होने देता। अगर आप अच्छी मात्रा में विटामिन सी लेते हैं अपने खाने में तो आपकी blood sugar level automatic spike नहीं होगी, कंट्रोल में आनी शुरू हो जाएगी। और विटामिन सी लेने का बहुत बड़ा फायदा ये भी है, ये आपके ऑर्गन्स को भी स्टिमुलेट करना शुरू करता है, आपके ऑर्गन्स की भी सफाई करता है। अगर किसी को फैटी लीवर है और वो अच्छी मात्रा में विटामिन सी लेता है, मतलब फ्रेश लेता है, तो उसका फैटी लीवर ठीक होना शुरू हो जाएगा। अब फैटी लीवर ही क्या करता है कि आपका जो पैनक्रिया होता है उसके ऊपर प्रेशर क्रिएट करता है कि भाई इंसुलिन निकालो, इंसुलिन निकालो।
अब वो ज़्यादा इंसुलिन निकालने की वजह से फिर क्या होता है बाद में कि इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाती है। अब वो इंसुलिन निकाल नहीं पाता, उसके पास इंसुलिन ख़त्म हो गई है, अब भरपूर उसके पास बची नहीं है। जब ये फैटी लीवर आपका ठीक हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है, तो ये प्रेशर क्रिएट नहीं करेगा आपकी पेनक्रियाज के ऊपर, क्योंकि ब्लड शुगर लेवल आपका स्पाइक नहीं हो रहा है, आपका लीवर भी हेल्दी है, तो आपकी पेनक्रियाज भी धीरे धीरे करके हेल्दी होनी शुरू हो जाएगी और फिर आपके सारे ऑर्गन ठीक तरीके से फंक्शन करेंगे और आप बहुत लिथार्जिक फील नहीं करते, आपकी बीमारियां ऑटोमेटिक ठीक होने लगती हैं। तो ये दो चीज़ मैंने आपको बता दी जिसके अंदर भर भर के विटामिन मिनरल्स है, जैसे आंवले के अंदर कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है, पोटेशियम भी होता है, आयरन भी होता है थोड़ी मात्रा में, और जैसे मैंने बताया विटामिन तो भर भर के हैं। तो आंवला आप ज़रूर खाइए अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं। तो ये दो सब्जी ऐसी हैं जो आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में करती ही करती हैं, साथ में आपकी इम्यूनिटी को भी हाई करती हैं, आपके जो ऑर्गन्स ख़राब हो रहे हैं अंदर से उनके फंक्शन को बेटर करने में आपकी हेल्प करती हैं। और तीसरी चीज़ ध्यान से सुन लीजिए, इसके साथ ही आपने क्या करना है, और चीज़ें मैंने आपको बता दी, खाना चबा चबा के खाना है, आटे के अंदर क्या डालना है वो भी आपको डिटेल में बताया है। लास्ट आपकी एक चीज़ रह गई कि एक्सरसाइज, आप इतनी एक्सरसाइज करिए जिसमें आपकी सांस फूलने लगे। जैसे आप वॉकिंग कर रहे हैं थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दीजिए, आपको लगना चाहिए कि आपकी सांस फूल रही है, हार्ट बीट थोड़ी सी ऊपर जा रही है। वो एक्सरसाइज अगर आप करेंगे डे बाय डे, उसको इंक्रीज करेंगे, थोड़ा सा टाइम इंक्रीज करके करेंगे, तो आप देखेंगे सारी गंदगी आपकी ऑटोमेटिक साफ हो जाएंगी, आपकी जो ऑर्गन्स हैं उनका फंक्शन बेटर होने लगेगा, वो पहले की तरह प्रॉपर काम करना शुरू कर देंगे। और हमेशा एक चीज़ याद रखिए, जब भी खाना खाएं सौ परसेंट पेट नहीं भरना है, हंड्रेड परसेंट पेट मत भरिए, सिर्फ अस्सी परसेंट ही पेट भरिए, बीस परसेंट खाली छोड़िए, तो दुनिया की कोई भी बीमारी आपकी ठीक हो जाएगी, उसी दिन से ठीक होनी शुरू हो जाएगी जब आप ये रूल याद रखना शुरू करोगे। उम्मीद है आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, आपने बहुत सारा ज्ञान भी लिया होगा और आप उसको अपने ऊपर भी अप्लाई करेंगे, दूसरों के साथ शेयर भी करेंगे। और अगर आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन पसंद आती है और आप मुझे मोटिवेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लाइक कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।